So hello everyone, welcome back to my channel Achiever Education. दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं कि class-10th English Bihar board के लिए मोस्ट वीवीआई इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव का पार्ट नंबर ये 27 लेकर आए हैं दोस्तों, ठीक है। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वो सभी पार्ट आप नहीं देखें तो पहले वो पार्ट देख लीजिए, इसका प्लेलिस्ट बनाया गया है दोस्तों, उसके बाद आप पार्ट नंबर 27 देखिएगा दोस्तों। और आप वीडियो को ना शुरू से लेकर अंतिम तक देखें, लास्ट तक देखें, बीच में स्किप इधर उधर आगे पीछे ना करें दोस्तों, ठीक है। ये जो वीडियो है ना, ये आपके पूरे अंग्रेजी किताब class-10th English का हर एक चैप्टर से VVI important objective question और आपके ग्रामर पोर्शंस वो दोनों को कंबाइन करके या 10 क्वेश्चन का एक सेट तैयार किया जाता है दोस्तों। उसी का हम लोग पार्ट नंबर 27 लेकर आए हैं दोस्तों, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, द मैन ये टायर्ड, ठीक है, the man tired all tricks together. तो पहला का सही उत्तर ऑप्शन नंबर करेक्ट आपका क्या होगा दोस्तों, डी नंबर हो जाएगा, गोल्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, gold. The man tired all tricks together gold, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट दोस्तों कमेंट कर रहे थे कि भैया इसका PDF कैसे ले, कैसे डाउनलोड करें जो आप पढ़ाते हैं दोस्तों। तो आपको Google पर Search करना पड़ेगा मेरे प्यारे दोस्त, आपको Google पर क्या Search करना पड़ेगा, Achiever Education, ठीक है। आप Google पर Search कीजिए Achiever Education, फिर इसका वेबसाइट आ जाएगा इस प्रकार का, W W dot the achiever education dot com करके इसका वेबसाइट है दोस्तों। जो आपको वेबसाइट ओपन कीजिएगा ना जब, फिर आपको class-10th में चले जाना है, ठीक है। वहाँ पर क्लास ट्वेल्थ, नाइन्थ, टेंथ सब कुछ वहाँ उपलब्ध है, ऑल क्लास के लिए उपलब्ध है दोस्तों, ऑल सब्जेक्ट, ठीक है, साथ साथ। तो आप class-10th में चले जाइएगा, ठीक है। class-10th में चले जाने के बाद वहाँ आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेगा, Subjective questions मिलेगा, मॉडल पेपर मिलेगा, वो तमाम चीज़ें उपलब्ध है दोस्तों जो आपको चाहिए, जो विद्यार्थी कमेंट करके वो ज़रूरत को अपने डिमांड को मांगते हैं, ठीक है। तो आप ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में क्लिक करने के बाद मेरे प्यारे दोस्तों फिर आपको इंग्लिश में चले जाना है, ठीक है। इंग्लिश में चले जाइएगा ना ऑब्जेक्टिव का इंग्लिश में, तो वो तमाम सेट वहाँ उपलब्ध है जो इस पर वीडियो बनाया जा रहा है, ठीक है। और आपका हिंदी का भी वहाँ पर अपलोड है दोस्तों। डेली के बेसिस पर ना उसमें कंटेंट और भी सब्जेक्ट का ऐड किया जा रहा है, जो अगले साल 2022 मैट्रिक या इंटर क्लास ट्वेल्थ या टेंथ के जो स्टूडेंट्स होंगे वो आसानी से फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ स्टडी कर सकते हैं दोस्तों। एक भी रुपया आपको देने उन्हें देने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो आइए हम लोग दूसरा क्वेश्चंस की ओर चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। दूसरा नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया मित्र, ग्रीड। क्या लिखा गया है, greed is fill in the blanks but life is not. तो दूसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा, इंडलेस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, endless, greed is endless but life is not, ठीक है। चलिए हम लोग थर्ड नंबर क्वेश्चंस की ओर चलते हैं मेरे मित्र। थर्ड नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया दोस्त, इन the in this lesson, ठीक है, यह लेसन में the author talks about different types of, ठीक है, तीसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एलर्जीज, ठीक है। In this lesson the author talks about different type of allergies. यह लेसन में, यह पाठ में ऑथर जो है वो बात करते हैं लेखक कि वो अनेक प्रकार का एलर्जी, वो बीमारी होती है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग चौथे नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं मेरे दोस्त। ए पर्सन, ठीक है, क्या लिखा गया है, a person has to be exposed to a particular fill in the blanks for some time to become, ठीक है। जो चौथा का ऑप्शन नंबर करेक्ट आपका क्या हो जाएगा, एलर्जेन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सी नंबर एलर्जेन, ठीक है। A person has to be exposed to the particular allergen for some time to become, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग ना इसका टेलीग्राम पर आप लोग ना जुड़ जाइए, ठीक है। वहाँ पर आपको टेलीग्राम पर जुड़ने से क्या-क्या फ़ायदा मिलेगा, वहाँ पर बहुत सारा फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। पहला तो हर एक प्रकार का परीक्षा से जानकारी अपडेट्स, दूसरा most VVI important objective subjective questions, तीसरा PDF मिलेगा दोस्तों, चौथा पांचवा आपका website link, app link use होते रहता है, YouTube channels link, question answer, हर एक प्रकार के अपडेट्स मिलते रहेंगे दोस्तों, जो आपको ज़रूरत है, जो स्टूडेंट्स डिमांड करते हैं, चाहे वो डेली क्लास से रिलेटेड हो, डेली न्यूज़ से रिलेटेड हो, डेली एग्जाम से रिलेटेड हो दोस्तों, वो तमाम प्रकार का यहाँ सब कुछ उपलब्ध होते रहेगा, ठीक है। चलिए हम लोग फिफ्थ नंबर क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। The fill in the blanks path of allergen development is widely referred to as the allergy march. तो पांचवा का सही उत्तर option number C number correct हो जाएगा, direct. The direct path of allergy development is widely referred to as the allergy march, ठीक है। तो दोस्तों सिक्स नंबर चलिए क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। छठा नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है, द मित्र द अर्थ, क्या लिखा गया है, the earth fill in the blanks round the sun. अब हम लोग ग्रामर पोर्शंस में हेल चुके हैं दोस्तों, जो कि 10 क्वेश्चंस का सेट रहता है। कुछ क्वेश्चंस उसमें ग्रामर के रहते हैं 4-5 और 5-6 कुछ आपके ये literature book 100 marks English class 10th के उनसे रहते हैं, ठीक है। ये दोनों को कंबाइन करके 10 क्वेश्चंस का सेट तैयार किया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट Objective question है दोस्तों, ठीक है। इसी से क्वेश्चंस आएगा, इसी से क्वेश्चंस लड़ेगा दोस्तों, इससे बाहर तो क्वेश्चंस कदापि नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है। तो आराम से पढ़िए, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कीजिए कि एक ऐसा वेबसाइट, एक ऐसा यूट्यूब चैनल, एक ऐसा एप्लीकेशन ऐप जो बिल्कुल मुफ्त में स्टडी कराता है, कहीं भी आपको एक भी रुपया आपको देने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है दोस्तों, ना ही एक रुपया लगेगा, सिर्फ आप स्टडी कीजिए, आराम से करिए।
जो स्टूडेंट्स कोरोना काल में स्कूल नहीं गए हैं, कोचिंग नहीं गए हैं, ठीक है, बाढ़ की समस्या है दोस्तों, बाढ़ आया हुआ है, तो वो आसानी से आप फ्री ऑफ कॉस्ट में स्टडी कर सकते हैं। वो अपने दोस्तों के बीच आप शेयर कीजिए दोस्तों, ठीक है। बिहार के कोई कोना में आप रह रहे हैं तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट में स्टडी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो छठा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा मूव्स, ठीक है। The earth moves round the sun. चलिए दोस्तों हम लोग ये सातवें नंबर क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। सेवंथ नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया, when I was a child, जब मैं बच्चा था, I fill in the blanks jump very high. तो सतमा का सही उत्तर option number C number correct हो जाएगा, could. When I was a child I could jump very high. चलिए हम लोग आठवें नंबर क्वेश्चंस की ओर चलते हैं मेरे मित्र। इसका एप्लीकेशन ऐप भी है दोस्तों, जो आपको प्ले स्टोर पर मिलेगा। सर्च करने के बाद दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर लिखना होगा Achiever Education, वहां से आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए इसका एप्लीकेशन, जो वहां पर डेली लाइव क्लास चलेगा, क्यूज होते रहता है दोस्तों, क्वेश्चन आंसर, वेबसाइट, वहां पर सब कुछ उपलब्ध है, हर एक प्रकार का वहां उपलब्धि प्राप्त है दोस्तों। तो आप आराम से फ्री ऑफ कॉस्ट में इसका ऐप एप्लीकेशन डाउनलोड कर ही लीजिए दोस्तों, ठीक है। We are going to see our parents, तो आठवां का इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। We are going to see our parents at the weekend, ठीक है। चलिए दोस्तों हम लोग नाइन्थ नंबर क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया, मैन एंड वोमेन, क्या लिखा गया, man and woman fill in the blanks blanks complementary to each other. तो नाइन्थ का ऑप्शन नंबर करेक्ट आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, आर, ठीक है। Man and woman are complementary to each other दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग दसवें नंबर क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। दस नंबर का ये क्वेश्चंस है दोस्तों। ये सब जो क्वेश्चंस है ना आपके, ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जो कि ये आप लोग ये बोलते हैं दोस्तों, उसी से ये क्वेश्चंस लिया गया है दोस्तों, ठीक है। ग्रामर पोर्शन से आपको ये सब क्वेश्चंस है, ठीक है। Rice and curry fill in the blanks my favourite dish, ठीक है। तो दसवां का सही उत्तर ऑप्शन नंबर इज हो जाएगा। राइस एंड करी एक ही भोजन को बोला जाता है दोस्तों, दोनों अलग अलग नहीं है, इस कारण से इसमें इज लगेगा, ठीक है। Rice and curry is my favourite dish, ठीक है। तो सी आंसर्स में आप क्लिक कीजिएगा ना तो सभी का देखिए आंसर आपको यहाँ पर मालूम चले जाएगा, पता चल जाएगा दोस्तों। आप आसानी से फ्री ऑफ कॉस्ट में स्टडी कर सकते हो, एक भी रुपये आपको कहीं भी ज़रूरत देने की नहीं है, ठीक है। तो ये कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बतलाइए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में दोस्तों।